मैं आपसे मौर्य सर ये भी जानना चाहूँगी, एक क्राइम को लेकर लोगों ने कहा है कि जिस तरह से एनकाउंटर्स हुए, लोगों ने बोला गुंडागर्दी कम हो गई, कहा लोगों ने, लेकिन क्या कानून के जो दायरा था उसको तोड़ा गया, कानून के नियमों को, उस पे लोग पूछते हैं सवाल।
देखिए, जो सवाल पूछते हैं उनको मैं NDTV के इस मंच से जवाब देता हूं कि इनकाउंटर उस परिस्थिति में होते हैं जब कोई पुलिस किसी अपराधी को पकड़ने के लिए जाती है और जिस अपराधी को वह पकड़ने के लिए गए हैं, अगर वह पुलिस के सामने समर्पण नहीं करता है और पुलिस के ऊपर ही गोली चलाने लगता है, तो पुलिस को भी हथियार इसीलिए दिए गए हैं कि अगर उनको कोई मारने की कोशिश करे तो वो अपने बचाव में गोली चला सकते हैं। अब उसमें कोई मरा होगा इनकाउंटर में तो उसको दोष देने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, मैं इस बात को मानता हूं कि जो पुलिस की सुरक्षा में कोर्ट के समक्ष पेश किए जा रहे हैं, तो वो जो घटना घटी है, सरकार भी इस विषय को लेकर चिंतित है, इसीलिए एसआईटी गठित है, इसीलिए आयोग गठित है और विस्तार से उसकी जांच किया जा रहा है और जांच में जो सच सामने आएगा उसके हिसाब से कार्रवाई होगी। हम लोग अपराधियों के खिलाफ ठोस पैरवी करके कानून के माध्यम से उनको सजा दिलाना चाहते हैं। कोई आजीवन कारावास पाने के अपराधी हैं तो आजीवन कारावास, और कोई फांसी के फंदे तक पहुंचने के अपराधी हैं तो फांसी के फंदे तक पहुंचाने के लिए पैरवी, ये हमारी सरकार की नीति है। इनकाउंटर हमारी नीति नहीं।
हाँ, तो, तो उससे जो एक मैसेजिंग जाती है, वैसे तो तमाम वर्गों के लोग हैं जो क्रिमिनल्स हैं, उन पर कार्रवाई हुई, लेकिन फिर एक तरह से परसेप्शन ये बनता है कि शायद एक विशेष समुदाय को ज़्यादा आहत हो रहे हैं, वो टारगेट हो रहे हैं।
आपको एनसीआरबी के डेटा को अगर आप मंगाएंगे तो ये समुदाय विशेष के जो आरोप लगाने का काम किया जाता है, जो मुस्लिम तुष्टिकरण की बहुत घटिया घिनौनी राजनीति करते हैं, वोट बैंक की राजनीति करते हैं। अगर अपराधी के अंदर हिंदू और मुसलमान देखा जाता है तो मैं समझता हूँ बहुत गलत है। वैसे डेटा अगर उठाएंगे तो उसमें ऐसा नहीं है कि कोई एक समुदाय विशेष के लोगों के साथ कुछ घटना हो गई। अगर वो अपराधी है, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई हो रही है या हुई है, तो उसको जो चश्मा है तुष्टिकरण का, उसको निकाल करके निष्पक्षता से देखना पड़ेगा।
मौर्य जी, अब जो इस तरह की कार्रवाई होती है, आपको क्या लगता है क्राइम कम हो रहा है इससे क्या? क्योंकि अगर शहरों में भले ही कह दें कि थोड़ा सा हालत सुधरी है, लेकिन फिर अब महिलाओं का ही डेटा ले लीजिए, हर छः घंटे में अगर इस राज्य में, और ये एनसीआरबी का डेटा है, अगर एक बलात्कार हो रहा है तो कहीं ना कहीं तो भय नहीं।
देखिए, Uttar Pradesh में कानून व्यवस्था हमारी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। 2017 के विधानसभा चुनाव में हमारा मुद्दा ही यही था कि हम Uttar Pradesh में कमल खिलेगा तो सुशासन लाएंगे, विकास करेंगे, लेकिन चुस्त और दुरुस्त कानून व्यवस्था रखेंगे। और आज हमें गर्व है कि Uttar Pradesh की जनता इस बात को महसूस करती है कि Uttar Pradesh की कानून व्यवस्था चुस्त और दुरुस्त है। आज अपराधियों में डर रहता है कि अगर हम अपराध करेंगे तो सरकार से संरक्षण नहीं मिलेगा, सरकार से जुड़े हुए किसी व्यक्ति से संरक्षण नहीं मिलेगा, बल्कि अगर किसी ने दोष किसी भी प्रकार का किया है, अपराध किया है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी।